नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, साइट पे एक बहुत ही कॉमन गलती देखा जाता है कि कॉलम जब कास्टिंग हो जाती है, जब ढलाई हो जाती है दोस्तों, वो साहुल में नहीं होता, मतलब कि कॉलम हमारा किसी एक तरफ झुका हुआ होता है हल्का सा, ठीक है, टेढ़ा कॉलम हो जाता है। और टेढ़ा कॉलम के द्वारा दोस्तों हम लोड को जो है वो ट्रांसफ़र ग्राउंड तक नहीं कर पाते हैं और यही कारण है कि कॉलम कुछ साल के बाद फेल करते हैं, मतलब कि जो हमारा स्ट्रक्चर है, जो हमारा बिल्डिंग है, उसमें दोस्तों दरार आती है और वो गिरने के कगार पे आती है। क्योंकि लोड अगर नीचे की तरफ ट्रांसफ़र नहीं होगा दोस्तों, तो जहाँ से उसको वीक पॉइंट मिलेगा वहीं से वो कॉलम को तोड़ देगा। तो इस चीज़ से बचने के लिए एक बहुत ही सही तरीका सिविल लाइन में इस्तेमाल किया जाता है कि कॉलम ढालने से पहले दोस्तों starter ढलवाइए। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही लोग इस चीज़ को बहुत लाइटली लेते हैं, हल्के में लेते हैं और ये चीज़ें नहीं करवाते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ, यही है वो starter. ये starter के लिए दोस्तों शटरिंग किया हुआ है और ये जनरली दोस्तों कॉलम का ही एक छोटा रूप होता है और ये तीन इंच दोस्तों पहले जो है वो कॉलम को ढालते हैं। और starter लगाने के और भी फ़ायदे हैं जो कि मैं आपको इसी वीडियो में बताते चल। दोस्तों starter लगाने का जो पहला फ़ायदा ये होता है कि वो कॉलम से साइज में बहुत ही छोटा होता है, मात्र तीन इंची का होता है। इसलिए दोस्तों इसमें जो धागा है, मतलब कि जो हम धागा लगाते हैं, मतलब सेंटर लाइन जो लेते हैं, उसको फिक्स करना बहुत ज़्यादा ईजी होता है। जो दूसरा काम ये होता है दोस्तों कि आप जब ये यहाँ पे ढलाई करेंगे starter का, तो उसके बाद दोस्तों जब यहाँ पे पटरा हटेगा, जो शटरिंग हटेगा इसका, तो हमें जो प्लाईवुड होता है, जिसको कि मेन column casting में हम इस्तेमाल करते हैं, उसको लगाने में हमें बहुत ज़्यादा सहूलियत होता है दोस्तों, चूँकि नीचे में हमारा जो जगह है वो बिल्कुल फिक्स है, तो एक रेफरेंस पॉइंट मिल जाता है कि हमें शटरिंग कहाँ से लगाना है। तो इस तरह से दोस्तों कॉलम में टेढ़ा होने का जो चांसेस है वो काफ़ी ज़्यादा घट जाता है। दोस्तों एक फ़ायदा मैं आपको और बताते चलूँ कि बहुत ज़्यादा देखा जाता है दोस्तों कि जो कॉलम की ढलाई होती है उसमें जो हमारा लोहा है, अर्थात जो सरिया है दोस्तों, वो किसी एक साइड झूल जाता है और उससे क्या होता है दोस्तों, जो हमारा सरिया है और जो हमें दोस्तों जितना गैप मिलना चाहिए, मतलब कि जितना कि कवर होना चाहिए, आमतौर पे एक कॉलम में 40 एम एम का कवर होता है, तो उस कवर को दोस्तों प्रॉपर तरीके से नहीं रख पाते हैं अगर डायरेक्ट शटरिंग कर दिया जाए। क्योंकि अगर 6-7 फीट का दोस्तों column casting हो रहा है तो उसमें आपको नीचे कुछ भी नहीं दिखता है कि आखिरकार जो हमारा शटरिंग है वो हमारे जो लोहा है, जो सरिया है, उससे कितना सटा हुआ है या फिर कितना दूर। जो मिस्त्री होते हैं वो एक्चुअल में ये चेक कर लेते हैं कि क्या ये साहुल में है। अगर दोस्तों प्लम्बम हमारा बिना टच के नीचे की तरफ गिरता है तो वो डायरेक्टली जो है वो कास्टिंग स्टार्ट कर देते हैं और बाद में जब शटरिंग खुलती है तब पता चलता है कि कवर कहीं पे ज़्यादा है, कहीं पे कम है। तो ये चीज़ हमारे स्ट्रक्चर के लिए बिल्कुल सही नहीं होता है। खासतौर पे जो बाहरी दीवार हैं उनमें अगर दोस्तों सरिया बाहर की तरफ एक्सपोज हो तो पानी वगैरह के चलते हमारा जो लोहा है वो जल्दी जंग पकड़ेगा और समय से पहले ही वो स्ट्रेंथ खो देगा। तो इस सब चीज़ से भी दोस्तों starter हमें बचाता है। अब starter कैसा होता है ये भी देख लीजिए कि कास्टिंग के बाद में कैसा दिखता है, ये मैं आपको चलिए दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यही वो starter है जिसकी मैं तभी से बात कर रहा था। इसकी हाइट तीन इंच की है, वो बिल्कुल column का एक छोटा रूप है। इसमें देख सकते हैं सेंटर लाइन बिल्कुल अच्छा आया हुआ है। दूसरा चीज़ देख सकते हैं दोस्तों, कवर बिल्कुल आपको जो है वो बराबर मिलेगा। और शटरिंग करने के लिए आप देख सकते हैं कितना बढ़िया जगह है। बस शटरिंग में कांटी लगा करके इस पर अटका करके दोस्तों ढलाई स्टार्ट कर देना है। तो ये चीज़ें ठेकेदार के लिए भी काफ़ी सही है, चूँकि इसमें शटरिंग करना बहुत ज़्यादा आसान है। तो समय भी बचेगा, लेबर कॉस्ट बचेगा दोस्तों, और साथ ही साथ आप अगर घर मालिक है तो आपके लिए जो काम है बिल्कुल सही होगा, टेक्निकली बिल्कुल परफेक्ट होगा। तो ये तीन चार चीज़ें हैं दोस्तों जिसके वजह से starter अगर देते हैं तो आपको एक्स्ट्रा मजबूती घर में मिलती है। किस तरह से मिलती है वीडियो में बताया गया आपको। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद।